हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ, kingdom of health YouTube channel पर आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूं कि अगर आपको दो या ढाई महीने की प्रेगनेंसी है और आप डॉक्टर के पास ultrasound कराने जाते हैं और ultrasound के डॉक्टर आपको बताती हैं कि आपकी प्रेगनेंसी यूट्रस में दिखाई नहीं दे रही है, तो क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। पहली जो पॉसिबिलिटी है वह हो सकती है कि आपको Ectopic pregnancy हो, यानी कि प्रेगनेंसी आपके यूट्रस में ना होकर फैलोपियन ट्यूब में या ओवरी के आसपास पनप रही हो या फिर एब्डोमेन में पनप रही हो, तो वह Ectopic pregnancy कहलाती है। दूसरी जो पॉसिबिलिटी है कि आपको प्रेगनेंसी आई हो लेकिन वो प्रेगनेंसी धीरे-धीरे डिमाइस में चली गई हो या मिसकैरेज में चली गई हो, इसकी वजह से आपका जो प्रेगनेंसी का सैक है वो दिखाई नहीं दे रहा है। तीसरी जो पॉसिबिलिटी होती है कि आपको प्रेगनेंसी आने वाली है और वो धीरे-धीरे समय के साथ ग्रो करेगी और अगर आप सात से दस दिन बाद ultrasound कराएंगे तो हो सकता है कि आपको क्लियरली प्रेगनेंसी यूट्रस में दिखाई देने लगे। ये मैं उस केस की बात कर रही हूँ जब आपको दो या तीन महीने, अ, से पीरियड नहीं आया हुआ होता है और आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है, तो आप सोचते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, लेकिन जब आप ultrasound कराने जाते हैं तो अल्ट्रासोनोलॉजिस्ट आपको बताती है कि आपकी प्रेगनेंसी कहीं भी दिखाई नहीं दे रही है। तो इस केसेस में ये तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। Ectopic pregnancy, जिसको कि फिर हम सीरम बीटा एचसीजी से मॉनिटर करते हैं, और दूसरी जो हो सकती है मिसकैरेज, जिसे कि हमें टर्मिनेट करना पड़ता है। तीसरी जो पॉसिबिलिटी है कि प्रेगनेंसी आपकी अभी अर्ली है और धीरे-धीरे ग्रो करेगी, जिसे कि हमें दोबारा ultrasound करके मॉनिटर करना पड़ता है। हेलो फ्रेंड्स, अगर महिलाओं की हेल्थ प्रॉब्लम्स के लिए अगर आप मेरे से संपर्क करना चाहते हैं तो आप, अ, W W W dot doctor SUMAN GUPTA dot com के थ्रू संपर्क कीजिए और रिसिप्ट को वहाँ दिए गए नंबर पर भेज दीजिए। उसके बाद हम आपसे बात करेंगे और आपकी समस्या का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे और आपको लाभ होगा। और thank you very much friends for sharing, liking and subscribing my YouTube channel doctor SUMAN GUPTA kingdom of health. Thank you very much.